शिमारू के नई वडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें पुलर टेंशन, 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 पुलर टेंशन कालाजनाजी च्या हुआ आपके लड़के का कुई नोकरी-वोकरी मिलिया नहीं? क्या मताऊं भाईया एक्साइज इंश्पेक्टर की पोस्ट के लिए इंटरिव्यू टेज सब कुछ पास कर लिया थे लेकिन दो-दो लाग पे अंदर हैंड मांग रहे हैं मैं गरीब आदी कहां से लाओ इतने पैसे घबराईये नहीं आपके बच्चे के उजवल भविश्य के लिए अब आ गए हैं भट्टी अंडरहेंड फानांसिर्स हर तरह की अडवांस रिश्वत के लिए आसान किष्टों पर लोन ले भट्टी अंडरहेंड फानांसिर्स गुद मॉर्निंग माइन में इस निखिल आप जा सकते हैं यह कहीं सर मेरी इंट्रिव्यू आपकी तो फोटो ही ठीक नहीं लेकिन सर यह तो मेरे बच्च्पन की फोटो है देखिए यह हमारे चाइल्ड सेकॉलोजिस्ट है यह तो बच्पन की फोटो देखकर ही बता देता है कि आदमी जीनियर बनेगा डॉक्टर बनेगा यहां कुछ भी नी बनेगा पर फोटो थे कैसे पता चल सकता सर परी कैसे नहीं पता चल सकता अब देखो ना मेरी बच्पन से ऐसी शकल से जैसे एक M.D. की होती है ओ यार उनमें मुझे भी का कि तेरी बच्पन की फोटो ठीक नहीं है यार यह तो गलत बात है ओ सरायाम जाती है यार हमें ऐसे लोगों के किलाब आवाज नहीं चापनी चाहिए बिलकुल ठीक बात है यार भी ये क्या खबर चपी है हमारे मेरे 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 बच्पन की फोटो देकर सेलेक्शन हो रही है सर मैं ऐसा करता हूँ M.D. साब को आफिस में बलवा लेता हूँ हो सकता है खबर गलत हो खबर गलत हो ही नहीं सकती मुझे पहले भी शिकायत मिल चुकी है आप अभी M.D. को बलवाओ यहीं कोठी में हूँ ओके सर जी मैं वो बच्पन की फोटो लेकर आखा हूँ आरे यार पहले फोटो के चक्र में यहां इन्कौरी चल रही है चलो यहां से मिस्टर भटी आपने हमारे पूरे महपमे का मजाख उड़आ दिया है सर, अपना महापमा ही वड़ा मजाख कहाँ यहार क्या मतलब मेरे मतलब सर मैंने अपनी तरफ दे कोई ऐससा मजाख नहीं वीड़वा, यहार तो फेर आपने सिलेक्शन के लिए मैंने कहा था माताजी को उसका पूरा नाम और पर्टिक्लोज पता नहीं थे फिर हमने कहा कि कोई निशानी के तौर पे अगर कोई फोटोग्राफ गरा मिल जाए तो उन्होंने एल्बम से निकाल कर सारी ये बच्पन की फोटोग्राफ दे रही थी भटी सब मैंने सुना है कि आपने आनेमप्लाइमेंट पर बहुत स्टड़ी करी है मेरे मतलब बेरोजगारी दूर करने के कई नए नए धांग नए नए तरीके निकाले अजी ऐसी ऐसी तरकीबे हैं कि बेरोजगार टौर्च लेकर ढूनने से भी नहीं मिलेंगे बेरोजगारों के लिए किस किसिम के काम निकाले हैं कोई एक्जेम्पल फॉर एक्जेम्पल जो कभी लोग होते हैं जो शायर होते हैं आपका य। बैटा बाग में अपने पंख पसाड युलू बैठा बाग में अपने पंक पसार, कलियों ने घुंकाट ओड लिये, शर्म आ गई वहा, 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 मेरे साजन अब तो आजा, मेरे साजन अब तो आजा, करके टक्सी कार, वह, वह, बहुत अचा, हुशूर, हम आपी चाओंगा, अखबर शिंगपूरी गहाना है आज चल बिटे, आज आज चल बटी सब ऐसी बेहुदा शायरी तो सुननी बहुत मुश्किल है इसमें वावा करने तो बहुत बड़ी बात है ने ने को प्रावलोम ही ने ये तो जिन लोगों ने ये प्रोफेशन जॉइन करना हो उन लोगों को अपने कान का एक माइनर उपरेशन करवा लाना चाहिए उससे क्या होगा? उससे सुनाई देना काम हो जाएगा सिर्फ ये अंदादा लगेगा कि शेर कहां से शुरू हो रहा है, कहां खत्म हो रहा है और किस किसम के कारोबार हैं जी आपके माइन में? अब कई लोगों के पगलिक रिलेशन बहुत पूर होते हैं उनकी किसी के साथ बंती नहीं यहां तक कि उनकी शादी पर भी कोई जाने को तयार नहीं होता मेरी तो अपनी शादी पर बड़ी मुश्किल से दो तीन बराती आये थे जी हां तो सैंकडो बेरुजगार आप चैसे लोगों की शादीयां टेंट कर सकते हैं अरे हमने तो अपने देवर की शादी में सारा कुछ बटी टेंट हाउसे मंगवाया था अच्छा टेंट, कनाते, क्रॉकरी, यहां तक के पच्छेस बाराती में उन्होंने भिजवा दिये अपन सूटेट, भूटेट, एजुकेटड पराद लग रही थे वैसे यह अच्छा किया और लड़के का चाचा उटो चौपार्टी में भेलपुरी बेशता है फिर टेंट हाउस वालों ने पांच सा रुपे में ऐसा चाचा भेजा क्योंते एकताम इंग्लेंड रिटॉन लगता था अब भूट से शिराबियों ऐसे होते हैं जो ठेके तक तो अपने आप पहुंच जाते हैं लेकिन पीने के बाद वापिस घर आना उनके लिए एक प्रावलम होती है अच्छली उने घर का रास्ता समझ में निया आगा न बटी साब तो ऐसे शिराबियों को ठेके से वापिस घर तक पुंचाना ये भी अपने आप में एक काम है ये लो जी अपने पती संभालो अड़ी पसली साब बराबर देख लो अच्छा सुनो रास्ते में कहीं गटार या नाले में तो नहीं गिरे थे नहीं जी नहीं आप चेक कर लो मिटी विटी कहीं नहीं लगी है सुनो सामने वाली बीबी जी पूछ रही थी कि उनके पती रात में शराब पीकर दो बजे फ्री होते हैं उन्हें गर पहुचा दिया करोगे जी बिलकुल पहुचा देंगे जी पर ये है जी कि दो बजे के बाद 50% चार्जे एक्स्ट्रा लगेंगे एक और एक्सामपल जल्दी दें तुमें बहुत जल्दी है ना ने बटिसाब मुझे तो कोई जल्दी नी पर हमारे दर्शकों को हमेशे हैं जल्दी होती है अपने जो नेता लोग होते हैं जब वो भाशन देते हैं तो उने तालियां बजाने वाली जनता चाहिए। हाँ, ये तो है। हजारों बे रुजगार ध्याडी पड़ तालियां बजाने का काम कर सकते हैं। आपके मिया को नापके राली थे तालिया बचवाने का उन्टराक्ट मिला है बहुत बड़ा पॉन्टराक्ट है पचाहondernे के टालिया बड़ पॉन्ट के लाइथ जाने है प्रस्टियीजिस helped you know ड्शाइप ल sommes क्cak Åść मेरे एक बड़े मिनिस्टर है तो मैं उना सज़ेस्ट करूँगा कि ये हजार दो हजार तालिया मारने वालों को ना पक्की नौकरी पर रख लें, मतलब सरकारी नौकरी दे दें ना ना सरकारी नौकरी पर नहीं रखना, देली वेजिस, टेंपररी जॉब वो क्यों? क्योंकि जिस दिन उने सरकारी नौकरी पर रख लिया, वो तो तालिया मारने चोड़ देंगे बेल रोजगार भैनों और भाइयों के लिए पेश है, अनिम्प्लाइमेंट कुईज जिन्दाबाद, मुटाबाद, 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 मुटाबाद ओरे रभी, क्या हो गया? यह तो हम प्रैक्टिस कर रहे थे, सर कल को जब हमें नौकरी मिल जाएगी तो डिये की किष्टों और बोनस के लिए नारे नहीं लगाने पड़ेंगे? ओहो, यहां तुम्हें नौकरी यह देने के लिए नहीं बुलाया यह कोई employment exchange नहीं है यह quiz है quiz ओके, ओके, ओके समझदारों के शुरू करते हैं तो पहला स्वाल है, समझदारों के लिए स्वाल यह है कि सरकारी नौकरी और बिजनस में क्या फर्क है? बहुत फर्क है जी सरकारी नौकरी में हजी लगती है, बिजनस में नहीं लगती ना, गल्ट है बेवकूफ बताएंगे कि सरकारी नौकरी और बिजनस में क्या फर्क है जनाब प्राइवेट बिजनस में लेन देन मेज के उपर से होता है और सरकारी नौकरी में मेज के नीचे से जवाब बहुत घूपसूरत तो अगला सवाल वैसे ही बेवकूफों की हिसे में आ रहा है सवाल है अगर नौकरियां पेड़ों पे लगने शुरू हो जाएं तो क्या होगा फिर तो माली की पोस्ट के लिए भी आईएस अपसरों की होड लग जाएगी सही जवाब के लिए मुबारक अब चनौती है सामजधारों के लिए सामजधार अपना दिमाग लडाएंगे सवाल है कि एक आदमी किसी कंपनी के चेर्मेन की पोस्ट को ठुकरा देता क्या देता कि मुझे नी चाहिए ये पोस्ट क्या कारण हो सकता जी वो इतनी बड़ी रिस्पॉंसिबिलिटी लेने से ड़ता है गलाट बेवकूफ बताएंगे सर वो लड़ चेर्मेन की पोस्ट को इसलिए ठुकरा देता है क्योंकि इसमें आगे नो प्रमोशन का कोई चांस ही नहीं होता जवाब सही है बेवकूफों के प्रमोशन के पूरे चांस और अगला सवाल बाई चांस फिर बेवकूफों की नजर तो सवाल है कई बार आपने अख़वारों में नोक्रियों के विग्यापन देखे होंगे कई पोस्ट ऐसी होती है जिन पर हजार और पे दंखा होती है पक्स होती है गाड़ी बंगला नौकर चाहकर सब कुछ मिलता है ऐसी पोस्ट के लिए अगर अपलाई करना हो तो किन चीजों का धिहान रखना चाहिए ऐसी पोस्ट पर अपलाई करके वक्त नहीं बरबाद करना चाहिए वो क्यों ऐसी पोस्ट कमपनी के मालिक ने अपने बाल बच्चों को लिए रिज़र्व रखी होती जवाब दुरूस्ट इसी के साथ बेवकूफों की टीम जीत गई और इस जीती होई टीम को दिया जाएगा सौस और पे अनिंप्लॉयमेंट अलाउंस आप भी खाईए और 50% मुझे खिलाईए जी ये मेरा बेटा है इसने अभी पी काम की है जरूर नतल मार के की होगी जी आप तो जानी जान है पंड़जी पंड़जी नहीं जोतिश चारखो जोतिश विज्ञान के जाने माने विज्ञानी शिरी शिरी टेन रेसुट पावर एट स्वामी जस्पालानन मूर को बोलो जोतिश चार यकी जै महराज आप तो बस इसे नौकरे दिलवा दीजे गदे ने कहां अपलाई किया है मामे मुझे गदा कहा है चुपकर रहे पेटा इनके घ्यान के सामने हम सभी गदे हैं जी मेरे लाल ने अर्बन डेव्लप्मेंट अथरीटी में है बादा थारीक को इंट्रव्यू है योडिये, योडिये, योडिये चेरमेन है मिस्टर गोखले जी हां, सीयल गोखले बहुत ही शरीफ आदमी है हमने पैसे देने की बहुत कोशिश की पर बात बन ही नहीं कुंडली में गरबर होगी गदे की कुंडली कहा है ये लीजे महराज बहुँ चेर्मेन की कुंडली और गदे की कुंडली मिल नहीं रही मिलानी पड़ेगी मिला दीजे महाराज वो तो फिर हवन करना पड़ेगा दो लाख क्यावन हजार के हुटी और ग्यारा हजार की समगरी लग जाएगी ये बहुत जाता है वो तो फिर UDA में नौकरी मिलना इतना सान नहीं है वो भी इस गदे के लिए ठीक है आप समगरी लिखवाएए लिखिए एक टेन काजू तले होना हो फ्राइड काजू से क्लेस्टरल बढ़ता है देवताओं का भी क्लेस्टरल होता है स्वामी जी नए देवताओं का होता है आगे लिखो दो सिल्की साड़ियां चार कंबल एक गहरे निले रंग का गर्म सूट स्वर्ग में भी सर्दी होती है महराज जिस देवता की हम पूजा करते हैं उसे गर्मी सर्दी भूख प्याज सब कुछ लगता है हंपयाज से याद आया कि चे बोतलेई विदेशी शराब की भी लिखो ये ये कौन से देवता है करफशन देवता कुछ तो सारे खुछ ये सारी समगरी दो लाग क्यावन हजार रॉपए ये सब घ्यारा तरीघ ग्यारा बजय से पहले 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 पहुंच जाएे को यह नहीं पता कि इमानदा रसर कभी डिल नहीं करते हैं, हमेशें आपने एजेंट के तुरू काम करते हैं, एजेंट? मुर को बोलो एजेंट जस पालानंद की, जेंट, पूल इटेंशन, नमस्कार, अब आप सुनिये, बेरोजगार समाचार, एक सरकारी अधारे के लिए जरूरत है 40 टाइपिस्स की, जिनकी टाइपिंग की स्पीड 10 कल्तियां प्रती लाइन, गप्पे हागने की स्पीड 206 सेकिंड और स्वेटर बुनने की स्पीड 2 स्वेटर प्रती सप्ता जरूरी है, अनखा के इलावा महीने में एक बार दफ्तर की स्टेशनरी चोरी करने क अनखा मौकर दिया जाएगा, बी एन आर डिपार्टमेंट के लिए जरूरत है 70 सिविल इंजिनियर्स की, जो 70 करोड का सडकों का बजट बिना सडके बनाए हडपने की शमता रखते हूं, उमीदवार साथ तारिक से पहले पहले हेड आफिस या सीधा मंत्राले से संपर्क क करने के लिए केवल सौसो और पचास-पचास के नोटों का ही इस्तिमाल करें, एक सरकारी हस्पिताल के लिए जरूरत है 10 डॉक्टरों की, जो अपनी प्राइवेट टेक्टिस के साथ साथ हस्पिताल के मरीजों को देखने का टाइम भी निकाल सकें, तंखा के इलावा सरका के जिनकी लंबी मुच्छे, बड़ी-बड़ी आखे और चेहरे पर दरावनापन होना जरूरी है, एक स्टाक्वों को प्रेफरेंस दी जाएगी, रोडवेज के लिए चाहिए 40 बस ड्राइवर, जो बिना हाथ दिये मूरना, हाई स्पीट ओवर्टेकिंग और बिना ब्रे हाँ कोई अच्छी नौकरी अगर आपकी नजर में हो तो हमें भी जरूर बताईएगा, हम दोनों खुद भी बेरोजगार हैं पूली टेंशन वो मिस्टर टिकु आप बे फिकर होकर इंटरूट पर जाएए, आपकी स्लेक्शन हो जाएगी, जिन जिन अफ्षनों भी हमने मूच्छे की ली करनी थी, वो कर दी हैं वाँ, वो मिस्टर बत्टी, वो जिन अफ्षन कमेटी के मेंबर को पता कैसे लगेगा के सफार्शी काडिड़ेट मैं हूँ हमने सारी सेटिं कर दी हैं जी हैं, वो जो जो भाई हास्ते दूसरे नवर पर बैठा होगा, जब यू कोई सवाल पुछे उसे अपनी दाई आँ के लिए फोर्मेंट की रिक्वार्मेंट दी थी, वो जी चार आदमी भेज तो दिये थे, चार नहीं, एक चाहिए, जी चार आदमियों का काम एक आदमी कैसे कर सकता है, अरे भाई, चार आदमी नहीं चाहिए, मुझे फोर्मेंट चाहिए, जो मेरी फेक्टरी में मशीनों अच्छा अच्छा एक्सपर्ट एवन हो जी हमारा एक्सपर्ट एवन हो जी हमारा रिकमेंड किया हो आदमी कभी फेल हो ही नहीं सब्सक्राइब तर दूसरी को आख मारनी है यह बाहीं तर से को मिस्टर टिकू आपकी व्यूनिकेशिन क्या है जी व्यूनिकेशिन बत कमीस ओओंध मुझे लगता मैं गलत आंख मार गया जी जेंटलमें आपका कोई व्यूनिक्स प्रियूनिक्ष एए यह फिर जबहूंग। मश्छ़च वह क्या है यह बत्तमीजी है यह मुझे ईनक उठाओटा कर अंक मारा नहीं मैटम लिए चाइन जान गुच कर नहीं मारा हा आफ वे बत्च शरीफ आप मैंजी यह मालूंग अपे क्या मालूमग आप जानते हैं नहीं मैं तो बहसी जदल बात कर रहा हूँ वो क्या है कि कई लार एक्स्ट्रेमली ब्यूटिफुल लेडी देख कर ना उसके ऑनर में आख अपने आप दब जाती है क्यो भई एहहह यह जर्स माडम थैंक्यू बेटे की इंट्रव्यू काला आगई है पांच सो जगा अपला ही किया था पर इंट्रव्यू लेटर पहली बार आई है वेरी गुड वेरी गुड कहा है लेटर? औरीजिनल लेटर तो हमने फ्रेम करवाने के लिए भीजी है यह फोटो स्ट्रेक कॉपी है आप इसे देख लीजिए यह उतनी ही मज़ेदार है लेटर मिलने से रॉकरेनी मिल जाती वो तो हमें मालूम है इसलिए तो आपके पास आए है अब बताईए आगे क्या करना है आगे तो आप यह फॉर्म भर दें और चपन सो पचाथ रुपे जमा करवा दें वो किस चीज के? बी-ई गाइडेंस के बी-ई गाइडेंस? बैक डॉर एंट्री गाइडेंस मतलब अंदर ही अंदर पिछले दर्वाजे से सिपार्शी नौकरी हाँ लेकिन चपन सो पचास किस हिसाब से? आपको पता है जिस डिपार्टमेंट में इंटर्व्यू है उसके M.D. कौन है? और किस इलाके के हैं? जी नहीं इस इंफरमेशन के 1650 रुपे आप जानते हैं उस मेंग में का मंतरी को ओन है और वो किसका कहना मानता है? जी ये तो नहीं जानता इस जानकारी के 2000 रुपे आपको मालूमा आपका बेटा जिस पोस्ट के लिए अपलाई कर रहा है उस पोस्ट के लिए अंदर का टेबल फी कितनी है? इसकी तो ख़बर में तो फिर इस ख़बर के भी 2000 रुपे हैं इस सारी इंफरमेशन के कितने पैसे हो गए? चपन सो पचास तो फिर मैने भी तो इतने ही बताये थे बटी साथ पहला सब मूं मिठा करें है अच्छा अच्छा तो नौकरी मिल गई नौकरी तो मिल गई बटी साथ उजे स्लेक्शन कमेटी के बोर्ड में मैडम नी थी मैडम परॉमिला जिसकी पिछले 10 साल दे शाधी नी हो रही है उससे नौरी शाधी तय होई है तो फिर तो डबल मुपारग हो गई है सर ये लो चपन सो पचास रुपे सर आपको तो नौकरी दिलाने का बहुत तजर्बा है मुझे तो 20 साल का तजर्बा है मुझे पता है नौकरी लेने में कितनी मुश्कल आती है सर मतलब आपने 20 सालों में कही नौकरिया की है नौकरी तो मुझे मिली नहीं ये तो 20 साल मैंने धक्के खाये नौकरी के लिए Unemployment Experience करते की सरय झाल थे जैक्रा स्थेर इंट स्टेस्ट और Film और ग Swiss Looks झाल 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 झाल